अलेकुम नाजरीन हमें को प्रॉपटी कृटेल लेकर आपको सब्मत में हाजर होया और हम आपको बताते चलें आज का हमारा गर कौरंगी का घर है और आप जो है इसकी मैं आपको कुछ डिटेल्स बताता है जो हूँ ये घर जो है इसमें दो बेडरूम है दो बातरूम है और ये साट गस का एक मकान है खुब सूरत मकान साट गस का इसमें दो बेडरूम चोड़े चोड़े कमरे बहुत ही अच्छे बातरूम बने वे टाइल्स फ्लोरिंग मार्बल फ्लोरिंग हर तरह का काम इसमें हुआ हुआ यह घर कौरंगी में बाके है और इसकी डिटेल्स में आपको यह बता रहा हूं कि इसमें दो बेड्रूम्स दो बातरूम्स बहुत ही अच्छे अंदाज़े बने वे तो नाजीन में आपको यह बता हूं यह एक फिनिश आउस है और आरेफ यामीन हॉस्पिटल का आपने नाम सुनाओगा यह बिल्कुल उसकी करीब में ही है आप घर की तस्वीरे देखते वे अंदाज़ा लगा रहेंगे विखर अंदर से बहुत ही अच्छा बनाव है लेकिन इसकी एलिवेशन जो है एलिवेशन थोड़ी सी खस्ता हाल है बहार से आप देखेंगे घर को थोड़ी को देखके आपको लगए गई तो बहुती पुराने जमाने का घर है लेकिन इसको ऐसा रखने की भी खास वज़ा है ताके कोई इसी भी किसम की लखेती चोरी साब महफूज है सकें क्योंकि चोर देखके कहेंगे कि इस घर के अंदर क्या हो गई तो बहार से इतना खसता है लेकिन जबके अंदर खसाना मौजूद था तो नाजीन मैं आपको तंजो मिजास हैट के ये बताता है चलूँ दो बेडरूम दो बादरूम बहुत की अच्छे स्टाइल में अंदर बने में वोड़ वर्क भी वहा है थोड़ा बहुत इसमें आप आके थोड़ा बहुत और अपनी मर्जी से भी काम करवा सकते हैं जिस तरह का घर आपको पसंद है और ये घर क्योंके एक मशूर इलाके में इस जगह की वैल्यू बहुत तेजी से इंक्रीज भी होती है आरिफ यामीन हॉस्पिटल के करीब ये घर है और ये क्यावन सी का इलाका वैसी बहुत मशूर यहां के जो रेट हैं वो बहुत ही तेजी के साथ उपर चड़ते ही रहते हैं तो एक तरह से आपकी इंवेस्मेंट भी हो जाएगी और साट गस का इस इलाके में घर मिलना एक बहुत अच्छी बात है और ये आप लोगों के लिए जिन्दगी में एक बहुत अच्छी अच इसक्रिप्शन से उनका नमबर निकालें और मैमूस आपको कहें मैमूस आप बहुत अच्छा घर है और एलिवेशन जो आपने पुरानी रखी है यह तो सबसे अच्छी बात है घर अंदर से ऐसा अच्छा और बहार से ऐसा दिखता है तो हम तो बड़े मैफूज हैं तो मै बताते चले हम के अगली वीडियो में जो हमें को प्रॉपर्टी ग्रिटेल लेकर आपके खित्मत में हाजर होंगे अपना बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाहाफिज